Hello everyone, welcome back to join this session. आज का सेशन इस सीरीज का फिफ्थ नंबर का सेशन है। इसके पहले हमने चार सेशन कवर कर लिए हैं। आज का सेशन पहले की तरह इंटरेस्टिंग और फिर नॉलेजफुल होने वाला है। तो इस सेशन में भी वही सारी बातें कि हम टॉप टेन एमसीक्यू कवर करेंगे। हर एक के एमसीक्यू का explanation about five question query करेगा, क्योंकि इसके पीछे वाले सेशन में कुछ ज़्यादा ही एक्सप्लेनेशन में हम चले जा रहे थे, इसमें हम लिमिट करेंगे खुद को, ठीक है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। ये आपके किसी भी स्तर के एग्जाम के लिए हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। तो चलिए आज के क्वेश्चंस देखते हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़िए क्वेश्चन ध्यान से। भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, किस डेट को? ए है अट्ठाईस जनवरी, बी है ग्यारह फरवरी, सी है बाईस मार्च, डी है चौबीस अप्रैल। तो इसका सही जवाब क्या है? चौबीस अप्रैल, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये है चौबीस अप्रैल। चौबीस अप्रैल को किन के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो पंचायती दिवस ये जब आए पंचायती राज दिवस तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आपको याद आने चाहिए। चौबीस अप्रैल आपको याद आना चाहिए। और चौबीस अप्रैल ये कौवें संविधान संशोधन के अंतर्गत पंचायती राज क्या हुआ था, आया था अस्तित्व में। तो अमेंडमेंट था सेवेंटी थर्ड। कब हुआ था ये? उन्नीस सौ बानवे में। लागू कब हुआ? ये देखिए, ये चौबीस अप्रैल जो है ना, ये लागू होने का डेट है, ठीक है, लेकिन अमेंडमेंट का डेट है उन्नीस सौ बानवे। लागू कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, यानी कि चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन ठीक है इस क्वेश्चन के लिए। अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया था? बताइए। उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उन्नीस सौ सत्तावन, ठीक है। तो भारत का राष्ट्रीय पंचांग यानी कि शक संवत पर आधारित है, ठीक है। इसको 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को शक पंचांग को, ठीक है, जो ग्रेगोरियन कैलेंडर था ना, उसके साथ राष्ट्रीय पंचांग के रूप में क्या किया गया था, इसको अपनाया गया था, ठीक है। तो डेट याद रखिएगा 22 मार्च और उन्नीस सौ सत्तावन। राष्ट्रीय पंचांग की बात है तो फिर आपको शक संवत याद आना चाहिए। शक संवत, इसको मद्देनजर रखते हुए क्या किया गया था, राष्ट्रीय पंचांग को अपनाया गया था। और ये जो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन है, ये किस, किसका आधार है? ग्रेगोरियन कैलेंडर का, ठीक है। क्या नाम है उसका? थोड़ा सा हिंदी लिखने में प्रॉब्लम होती है यहाँ पे, क्योंकि ये पेन और डिस्प्ले का थोड़ा रिलेशन बहुत कच्चा है, ठीक है। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर के डेट 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को राष्ट्रीय पंचांग अपनाया गया था, ठीक है। और राष्ट्रीय पंचांग में कुछ उद्देश्य अपनाए गए थे, ठीक है। इस राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कुछ उद्देश्य अपनाए गए थे, वो क्या क्या थे उसकी बात अगर कहीं क्वेश्चन बने तो आपको पता होना चाहिए। पहला था भारत का राजपत्र, भारत का राजपत्र, ठीक है। दूसरा क्या था? आकाशवाणी द्वारा समाचार जो होता है ना प्रसारण, उसको मैं आकाशवाणी यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है, आकाशवाणी, ठीक है। इसके आगे डॉट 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 ऐड कर लीजिएगा, द्वारा समाचार जो प्रसारण की विधि थी वो। तीसरा क्या? भारत सरकार द्वारा जारी कैलेंडर, भारत सरकार द्वारा जारी कैलेंडर, ठीक है। और क्या था? लोक सदस्यों को संबोधित जो सरकारी सूचनाएं थी उन्हें संबोधित करने के लिए, ठीक है, कुछ सूचनाएं, ठीक है, किनको? लोक सदस्यों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौवालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, ये जो दिया गया है पॉइंट्स उस पर ध्यान देना है और उसके बाद बताना है कि भारत के संविधान द्वारा किस चीज़ का अंत किया। बताइए। अस्पृश्यता, सती, सती है, सती नहीं है, बाल विवाह, दहेज प्रथा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा बताइए। ऑप्शन नंबर इसमें जो एक है अस्पृश्यता, इसको देखिए आपको कंफ्यूजन ये हो सकता है कि सती प्रथा भी समाप्त की गई है, बाल विवाह भी, दहेज प्रथा भी, लेकिन ये उस स्तर तक नहीं पहुँचे। लेकिन संविधान ने इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है स्ट्रिक्टली जो अस्पृश्यता है उसको मेंशन किया है संविधान के अनुच्छेद सत्रह की बात करें, ठीक है, तो उसमें स्पेशली क्या किया है, इसको डिफाइन किया है। अगर कोई भी इंसान डिस्क्रिमिनेट करता है अनटचेबिलिटी के बेस पे, ठीक है, छुआछूत के बेस पे, तो वो क्या होगा, पनिशेबल होगा, वो ऑफेंस पनिशेबल ऑफेंस होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। आर्टिकल सत्रह इसके विषय में बात करता है।
पैंतालीसवां क्वेश्चन देखिए, कोई अकेला मंत्री किसके द्वारा हटाया जा सकता है? यहाँ पे सिंगल मिनिस्टर की बात हो रही है, ठीक है। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष। तो इसका सही जवाब है राष्ट्रपति, ठीक है। तो कोई अकेला मंत्री किसके समक्ष क्या होता है, जैसे रिस्पॉन्सिबल होता है एक अकेला मंत्री, तो वो राष्ट्रपति के समक्ष क्या होता है, रिपोर्ट देने के लिए बाध्य होता है, ठीक है। और एक अकेला मंत्री जवाबदेह होता है राष्ट्रपति के सामने, और राष्ट्रपति ही एक अकेले मंत्री को हटा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में अगर देखिए यहाँ पे अगर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को की बात होती, ठीक है, तो वहाँ पे लोकसभा आ जाता। अगर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर की बात होती, ठीक है, तो वहाँ पे आंसर क्या होता है, लोकसभा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अकेला मंत्री की बात हो रही है तो आंसर होगा प्रेसिडेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको बताना है निम्नलिखित में क्या शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आता? शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आता, बताइए। सरकारी विद्यालय, प्राइवेट विद्यालय, मदरसा, प्राइवेट वित्त पोषित सरकारी विद्यालय। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मदरसा। जो मदरसा है वो शिक्षा के अधिकार की परिधि में नहीं आता, ठीक है। बाकी सरकारी विद्यालय, प्राइवेट विद्यालय, प्राइवेट वित्त पोषित सरकारी विद्यालय किसके अंतर्गत आते हैं? शिक्षा के अधिकार की सरकमफ्रेंस में, ठीक है, परिधि में, पैरामीटर में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए रीट याचिका किसमें दायर की जा सकती है? बताइए। उच्च उच्चतम न्यायालय जिसको हम बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट, जिला न्यायालय, जिला न्यायालय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सत्र न्यायालय सेशनल कोर्ट, ठीक है। तो बताइए इसमें किसमें जारी किया जा सकता है, दायर किया जा सकता है, किसके मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए, क्या रीट या याचिका? ऑप्शन देखिए एक और दो, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों में, दो और तीन जिला न्यायालय और सत्र न्यायालय में, तीन और चार यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सत्र न्यायालय में, एक और चार यानी कि उच्चतम न्यायालय और सत्र न्यायालय में। इसका सही जवाब बताइए क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उच्चतम न्यायालय यानी high court, sorry supreme court, supreme court और हाई कोर्ट में यहाँ पे मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए रिट जारी किया जा सकता है। अब इससे रिलेटेड एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या है?
कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद के अंतर्गत बात करते हैं, रिट जारी करने वाली जो पावर्स हैं। तो सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32, जिसको हम संवैधानिक उपचार की भी बोलते हैं, ठीक है, और जिसको भीमराव अंबेडकर क्या बोलते हैं, संविधान की आत्मा, ठीक है। और हाई कोर्ट किस अनुच्छेद के अंतर्गत ये एक्शन लेता है, यानी कि मौलिक अधिकारों के संरक्षण से रिलेटेड, 226, ठीक है। तो दोनों करते हैं और रीट जारी दोनों के पास करने की शक्ति है। हाई कोर्ट के पास सुप्रीम कोर्ट से अधिक है, इतना याद रखिएगा। यहाँ पे हाई कोर्ट के पास रीट जारी करने की शक्ति सुप्रीम कोर्ट से अधिक है। ये थोड़ा सा आपको ऑड लगेगा लेकिन ये सच है, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ रीट हम देख लें, क्या देख लें, टाइप्स ऑफ रीट, यानी कि रीटों के कितने प्रकार हैं। तो कितने हैं, पांच प्रकार। यहाँ पे जो रीट है ना, इसके पांच प्रकार हैं। कौन कौन? एक है बंदी प्रत्यक्षीकरण, क्या नाम है उसका, बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा है परमादेश, ठीक है। तीसरा क्या है, उत्प्रेषण। चौथा निषेधाज्ञा, निषेधाज्ञा। यहाँ पे हिंदी लिखना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, इसको यहाँ पे इंग्लिश में लिख देते हैं, ठीक है। क्या है, निषेधाज्ञा, जैसे निषेध करने की बात जब की जाती है, ठीक है। और लास्ट है कि वो वारंटो, यानी कि अधिकार परीक्षा, ठीक है। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण को इंग्लिश में हैबियस कॉर्पस बोलते हैं, परमादेश को जिसको इंग्लिश में we command बोलते हैं, ठीक है। और इसके लिए एक पर्टिकुलर वर्ड है, क्या है वो बताइए। और उत्प्रेषण है जिसको ससरी बोलते हैं, और क्या है निषेधाज्ञा जिसको हम प्रोहिबिशन बोलते हैं। और लास्ट में क्या है, अधिकार परीक्षा जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं क्यू वारंटो, ठीक है। जो परमादेश है जिसको हम बोलते हैं क्या, we command, यानी कि हम आदेश देते हैं। इसको आप बताइएगा इंग्लिश में क्या कहते हैं, ठीक है। बंदी प्रत्यक्षीकरण को हम बोलते हैं होमो हैबिलस, ठीक है, नहीं सॉरी होमो हैबिलस नहीं, होम हैबियस कार्पस, यानी कि सशरीर उपस्थित करना। होमो हैबिलस एक मनुष्य की प्रजाति है, वो ज्योग्राफी में देखेंगे, ठीक है, वो टंग स्लिप की वजह से होमो हैबिलस आ गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
भारत में पंचायती राज प्रणाली किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई? पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। इसका सही जवाब क्या है बताइए? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दूसरी। तो भारत में पंचायती राज प्रणाली कब शुरू की गई? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है। इसकी स्थापना सर्वप्रथम किसने करी थी? जवाहरलाल नेहरू ने। राजस्थान का एक क्या है, नागौर नाम का लोकेशन है, नागौर, राजस्थान का नागौर, ठीक है। किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? जवाहरलाल नेहरू। कब? 28 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। इसके 9 दिन के बाद क्या हुआ था? आंध्र प्रदेश में भी पंचायती राज प्रणाली को मतलब अपनाया गया था और आंध्र प्रदेश क्या हो गया? सेकेंड स्टेट, सेकेंड स्टेट हो गया इसको अपनाने वाला, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत का सही से पालन नहीं कर रही है तो आम नागरिक किस न्यायालय में जा सकता है? बताइए। उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, सत्र न्यायालय, किसी न्यायालय में नहीं। बताइए। इसका सही जवाब है question number sorry option number D, यानी कि किसी न्यायालय में नहीं है। अगर आप आर्टिकल नंबर 38 देखिए, ठीक है, तो उसमें स्पष्ट किया गया है, ठीक है। और थर्ट हाँ थर्टी सेवन एक बारी मैं कंफर्म करता हूँ, थर्टी सेवन में क्या बातें कही गई। यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा था, उसको हमने क्लियर कर लिया है। ये थर्टी एट नहीं है, एक्चुअल में ये क्या है, थर्टी सेवन है। देखिए जहाँ पे कन्फ्यूजन होता है ना तो वहाँ पे रुक जाता है, ठीक है, और उसको सही करके करेक्ट करके आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो थर्टी सेवन में ये लिखा गया है कि जो भी डी पी एस पी में राइट्स मिले हुए हैं, ठीक है, जो भी बात की गई है समाज के लिए या समाज के लोगों के लिए, वो परिवर्तनीय परिवर्तनीय नहीं है, इन्फोर्सिएबल नहीं है, यानी कि उसके लिए किसी भी कोर्ट में दावा नहीं किया जा सकता, ठीक है, वो इन्फोर्सिएबल नहीं है। स्टेट के पास फंड होगा तो वो करेगा, नहीं होगा तो नहीं करेगा, ठीक है। और थर्टी एट की बात की जाए तो इसमें बात की गई है क्या, सोशल जस्टिस की, ठीक है, सोशल जस्टिस की। और किस केस से रिलेटेड ये है सोशल जस्टिस और आर्टिकल थर्टी एट, तो केशवानंद भारती का एक केस है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड है आर्टिकल थर्टी एट, ठीक है। चलिए लिटिल बिट मिस्टेक होने से बचा है, नहीं तो एक क्वेश्चन हम मिस्टेक करते, याद आ गया कि नहीं कुछ तो डाउट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, भारत में गार्जियन ऑफ पब्लिक पर्स किसे कहा जाता है? बहुत ईजी क्वेश्चन है। RBI governor, CAG, supreme court, केंद्रीय वित्त मंत्री। इसका सही जवाब क्या है?
उम्मीद है कि आपको पता होगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब है कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर एंड जनरल, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कैग। क्या बोलते हैं? कैग। अब आपसे हम कैग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है, जो असाइनमेंट या होमवर्क होगा। I think ये इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, एक मिनट मैं चेक करता हूँ। हाँ, ये इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। तो कैग के विषय में आपको क्या बताना होगा कि इससे रिलेटेड जो आर्टिकल्स हैं वो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। उसके बाद आपको क्या बताना है, इसका जो टेन्योर होता है जिसको हम बोलते हैं कार्यकाल, ठीक है, और ये बताना है क्या यह प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत होता है या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है। ये चीज़ बताना, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होते हुए भी क्या ये प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत होता है या नहीं, ये चीज़ आप बताइएगा, ठीक है। जैसे अटॉर्नी जनरल होते हैं ना, वैसे ये होता है या नहीं, ठीक है। चलिए आज का सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। और अगर सेशन आपको इंटरेस्टिंग लगता है, मज़ा आता है, कुछ सीखने को मिलता है, तो ये अपनी ज़िम्मेदारी निभा लिया कीजिए, ठीक है, क्योंकि कितनी बार ही बोलूँ, कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए टेक केयर, राधे राधे, आपका दिन शुभ हो, पढ़ते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, जॉब पाइए, बाय बाय।